हरियाणा विधानसभा का सेशन हो गया है और ये एक दिन का सेशन स्पेशल सेशन था। इस
जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, वो कह चुके हैं कि जो हिंदी भाषी गांव हैं वो हरियाणा को मिलने चाहिए, उसके बाद कोई और बात करेंगे।
भगवंत मान ने डिप्टी कमिश्नर से मुलाकात की और साथ ही पंजाब के एसएसपी से भी मुलाकात की है।
भगवंत मान सरकार की ओर से फैसला लिया गया है कि एक एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स बनाई जाएगी।
हिमाचल में बस चालक ने एक मिसाल कायम की है। उसने अपनी जान की परवाह किए बिना सभी सवारियों को बचा लिया है। नमस्कार, D5 channel Hindi के प्रोग्राम Khulasa News का मैं मैं वंदना आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूं। आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट धर्मेंद्र संधू जी। संधू जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद जी।
हरियाणा विधानसभा का सेशन हो गया है और ये एक दिन का सेशन स्पेशल सेशन था, इसमें क्या खास रहा?
बिल्कुल वंदना जी, दर्शकों को बता दें कि इससे पहले पंजाब विधानसभा का भी एक दिन का इजलास हुआ था जिसमें अहम फैसला लिया गया था Chandigarh के ऊपर कि Chandigarh हमारा है, हमें मिलना चाहिए। तो प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था पंजाब सरकार की ओर से। इसके बाद अब हरियाणा में भी विधानसभा में प्रस्ताव पास किया गया है, प्रस्तुत किया गया है, और वो है एसवाईएल को लेकर कि हमें अपना पानी मिलना चाहिए, क्योंकि इससे पहले भी जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, वो कह चुके हैं कि जो हिंदी भाषी गांव हैं वो हरियाणा को मिलने चाहिए, उसके बाद कोई और बात करेंगे। सो दोनों ही जो राज्य हैं वो Chandigarh के ऊपर अपना पूरा अधिकार समझते हुए दिखाई दे रहे हैं, पूरा अपना दावा ठोकते हुए दिखाई दे रहे हैं। कारण यह है कि दोनों की राजधानी है, साझी राजधानी है Chandigarh, हरियाणा और पंजाब की। सो आज भी जो मुख्यमंत्री हैं हरियाणा के, उन्होंने प्रस्ताव प्रस्तुत किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि हमारा पंजाब के पानी के ऊपर भी पूरा हक है, हमें पानी भी मिलना चाहिए। सो काफ़ी उनका जो एक दिन का था वो जवाब दिया गया है पंजाब सरकार को कि पंजाब सरकार ने एक तरफा फैसला लिया था, हरियाणा से बात किए बिना ही खुद का प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, तो उसी का जवाब देते हुए आज हरियाणा विधानसभा में भी एक दिन का खास सेशन बुलाते हुए प्रस्ताव किया गया है पास।
भगवंत मान ने डिप्टी कमिश्नर से मुलाकात की और साथ ही पंजाब के एसएसपी से भी मुलाकात की है। क्या है इसकी खास वजह, मुलाकात की खास वजह क्या रही?
बिल्कुल वंदना जी, जब से पंजाब के मुख्यमंत्री बने हैं भगवंत सिंह मान, तब से लगातार एक्शन में दिखाई दे रहे हैं। देखा जाए तो लगातार अधिकारियों के साथ मीटिंग्स कर रहे हैं। कल उन्होंने डिप्टी कमिश्नर से जितने भी पंजाब के उनके साथ मुलाकात की थी, मीटिंग की थी, उनको आदेश जारी किए थे कि जो डिप्टी कमिश्नर हैं वो अपने कार्यालय के अलावा गांव में जाएं, गांव में जाकर लोगों की समस्याएं सुनें, समस्याएं सुनकर उनका मौके पर ही समाधान करने की कोशिश करें। और साथ ही गेहूं की खरीद हो रही है उसका भी जायज़ा लिया जाए, जो बाहर से गेहूं आ रहा है उसके ऊपर नज़र रखी जाए, नाकाबंदी की जाए, 24 घंटे लगातार नाके लगाए जाएं। इसी के चलते आज उन्होंने एसएसपी के साथ बात की है। पूरे एसएसपी आज उनसे मुलाकात करने पहुंचे थे, मीटिंग की, तो उसमें अहम फैसला लिया गया है कि जिस प्रकार से पंजाब में लगातार गैंग वार हो रही है, आ, कुछ दिन पहले ही एक कबड्डी का खिलाड़ी था उसको भी मार दिया गया था, और भी ऐसी कई घटनाएं हो चुकी हैं। तो इसी के चलते ही भगवंत मान सरकार की ओर से फैसला लिया गया है कि एक एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स बनाई जाएगी, जिसकी जो अगुवाई है, जिसका नेतृत्व है वो एडीजीपी रैंक का कोई अधिकारी करेगा, ताकि जो गुंडा अंसर हैं, गैंगस्टर हैं, जो पंजाब का माहौल ख़राब करना चाहते हैं, उनको रोका जा सके।
हिमाचल में बस चालक ने एक मिसाल कायम की है। उसने अपनी जान की परवाह किए बिना सभी सवारियों को बचा लिया है। क्या है पूरी खबर?
बिल्कुल वंदना जी, नंद किशोर नाम था इस युवा का, चालक था, एचआरटीसी में दो साल पहले ही भर्ती हुआ था। और जिस प्रकार से होता है कि कभी तकनीकी खराबी आ जाती है, तो इसी प्रकार एचआरटीसी की बस को वो लेकर जा रहा था, काफ़ी सवारियां बैठी थी, एकदम से तकनीकी खराबी आई, ब्रेक नहीं लगी, संतुलन खराब हुआ, तो उस युवा ने, उस चालक ने पूरी सूझबूझ से काम लेते हुए एक पहाड़ी की ओर बस को मोड़ दिया, जिसके चलते हादसा हुआ और उस चालक की मृत्यु हो गई। मुख्य रूप से ये बात है कि अकेली माँ है उसकी, बुजुर्ग माँ है उसकी, जो घर पर अब रह गई है, क्योंकि जितनी उम्र में इस युवा की मृत्यु हुई है उसी उम्र में इसके पिताजी की मृत्यु भी हो चुकी है। तो इसलिए काफ़ी जो दुखद खबर भी है और बहादुरी भी दिखाई है इस चालक ने कि किस प्रकार से अपनी जान की परवाह नहीं की, अपनी जान दे दी और काफ़ी सवारियों को उसने बचा दिया है। सवारियां घायल हुई हैं जिनका इलाज विभिन्न अस्पतालों में चल रहा है और सवारियों का भी यही कहना है कि जिस प्रकार से बहादुरी दिखाई है उस चालक ने, तो हम उसका देना कभी भी नहीं दे सकते।
मतलब कहने का ये है कि एक तरफ डैम था और दूसरी तरफ पहाड़ी थी, तो उसने डैम की तरफ बस नहीं मोड़कर पहाड़ी की तरफ बस मोड़ दी और जिसमें उसकी खुद की जान चली गई।
हम्म, बिल्कुल जी।
अगली खबर भी हिमाचल से ही है। हिमाचल प्रदेश के शिक्षा मंत्री ने अहम फैसला लिया है। क्या है ये अहम फैसला?
बिल्कुल वंदना जी, हिमाचल प्रदेश के शिक्षा मंत्री हैं गोविंद सिंह ठाकुर। उन्होंने फैसला लिया है कि नौवीं से लेकर बारहवीं कक्षा तक गीता पढ़ाई जाएगी। वहाँ की क्लासेस में जो नौवीं क्लास के छात्र हैं उनसे लेकर बारहवीं कक्षा तक गीता एक विषय के रूप में पढ़ाई जाएगी और साथ ही ऑप्शन भी दी गई है, जिन बच्चों को संस्कृत आती है वो संस्कृत में भी गीता का विषय जो रख सकते हैं, हिंदी में भी गीता का जो अध्ययन है वो किया जा सकता है। और इसके साथ ही तीसरी क्लास से ही हिमाचल प्रदेश में सरकारी स्कूलों में संस्कृत की पढ़ाई शुरू हो जाएगी, ताकि बच्चों को अपनी धरोहर के साथ, अपनी संस्कृति के साथ, अपने रीति रिवाजों के साथ और धर्म के साथ जोड़ा जा सके।
हरियाणा में किसानों के चेहरे पे अब खुशी का माहौल है, उनके चेहरे पे इस खुशी की वजह क्या है?
बिल्कुल जी, किसान अपनी फसल को बच्चों की तरह पालते हैं और उसको मंडी में लेकर आते हैं और अगर अच्छा भाव मिले तो उनके जो चेहरे हैं वो खिलना स्वाभाविक है। इसी के चलते ही जितनी उम्मीद किसानों ने की थी कि उनको गेहूं की व अन्य फसलों की कीमत मिलेगी, उससे कई जो ऊपर तक भाव जा रहे हैं फसल के। देखा जाए तो जौ की फसल है, उसका जो एमएसपी है, मिनिमम जो सपोर्ट प्राइस होता है, वो सोलह सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल है। तो इसी के चलते अब उनका जौ की फसल है वो बिक रही है बाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल। और बात की जाए गेहूं की तो गेहूं का जो एमएसपी है वो है दो हज़ार पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल, लेकिन किसानों को मिल रहे हैं दो हज़ार पचास प्रति क्विंटल के हिसाब से पैसे। तो इसी के चलते सरसों की कीमत है वो पाँच हज़ार के करीब उसका सरकारी भाव बनता है, लेकिन छः हज़ार से ऊपर उनकी सरसों की फसल भी बिकती हुई दिखाई दे रही है। और मुख्य रूप से यह बात है कि सरकारी एजेंसियों की बजाय जो प्राइवेट लोग हैं, जो व्यापारी हैं, वो इनकी फसल को खरीद रहे हैं और अच्छी फसल की अच्छी कीमत दे रहे हैं।
फिर तो किसानों के चेहरे पर खुशी आना स्वाभाविक है।
जी।
धर्मेंद्र जी, विभिन्न खबरों पे अपना प्रतिक्रम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, धन्यवाद।
कल फिर आपके सामने ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर होंगे Khulasa News का प्रोग्राम में। तब तक के लिए नमस्कार।